Hello students, this is VIDEO NO. 5 of waves और इसके अंदर हम एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, that is SUPERPOSITION OF WAVES। और ये वो टॉपिक है जिसके अंदर मैं आपको एक चीज एक्सप्लेन कर दूँ कि ये टॉपिक आपका बिल्कुल कॉमन है साउंड वेव्स के लिए भी, स्ट्रिंग वेव्स के लिए भी, ईएम वेव्स के लिए भी। ईएम वेव्स हमारा क्लास ट्वेल्थ में आएगा और even it is beneficial in one more chapter of twelfth, that is AC fundamentals. तो वहाँ पे भी ये इसका, अ, काम आएगा जो हम आज सीखने वाले हैं SUPERPOSITION OF WAVES के बारे में, इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है। SUPERPOSITION OF WAVES को हम समझते हैं इस डायग्राम के थ्रू, फिर मैं उस डेफिनेशन पे आता हूँ ऊपर। जैसे एक ही स्ट्रिंग में मान लो दो वेव्स आ रही हैं, ये एक स्ट्रिंग है जिसपे दो वेव्स आ रही हैं और हम एक पर्टिकुलर पार्टिकल पी को स्टडी कर रहे हैं कि इस पार्टिकल पी के कारण क्या होगा। तो हम पहले ये बात समझेंगे, जो ये ए वेव आ रही है और ये बी वेव यहाँ से आ रही है, ए वेव और बी वेव यहाँ से आ रही है, ये इस पार्टिकल को, इस पार्टिकल में भी डिस्टर्बेंस क्रिएट करेगी, ये वाली बी वेव भी इस पार्टिकल में डिस्टर्बेंस क्रिएट करेगी और अल्टीमेटली इस बी पी पार्टिकल को जो नेट डिस्प्लेसमेंट मिलेगी, इस पी पार्टिकल को जो नेट डिस्प्लेसमेंट मिलेगी, that will be because of both these waves. मतलब तुम इसके कारण डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट कर लो, इसके कारण डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट कर लो और दोनों को ऐड कर दो। इसको डिस्प्लेसमेंट नॉर्मली जो हम वेव्स पढ़ रहे हैं उसमें कैसी डिस्प्लेसमेंट मिलती है इसको, एसएचएम, ये तो ऑसिलेट करता है, ऑसिलेट करने की, एसएचएम करने की एक वेव इक्वेशन है। तो यानी कि इस पी को जो ऑसिलेट करने, कर रही है, ये ए वेव भी कर रही है, बी वेव भी कर रही है, और नेट अल्टीमेटली हमने पी बिल्कुल सेंटर में लिया है, इसलिए आपको यहाँ पे क्या दिखाई दिया कि ये दोनों कंबाइन करके इस तरह से बन गया। ये पी पार्टिकल को नेट डिस्प्लेसमेंट यहाँ मिली और थोड़ी देर के बाद ये अपनी अपनी जगह चल पड़े, बी यहाँ निकल गया, ए वहाँ निकल गया। देखो ध्यान से देखो, ये बी, ये डिस्टर्बेंस यहाँ से चल रही थी, यहाँ से यहाँ निकल गई, ये यहाँ से निकल गई, लेकिन पी पार्टिकल के साथ बीच में ये उसको डिस्प्लेस करके गई, उसको डिस्प्ले, उसको, उसको डिस्टर्ब करके गई। फ्लो ऑफ एनर्जी है, हर पार्टिकल को एनर्जी देती हुई जा रही है और हम पर्टिकुलर एक पार्टिकल को स्टडी करने वाले हैं सुपरपोजिशन ऑफ, जब हम वेव्स के बारे में बात कर रहे हैं। अभी देखो ध्यान से, अब मैं इसको रीड करता हूँ। When two or more waves, समझ रहे हो आप, superpose on a medium particle, P वही जो मैंने अभी डिस्कस किया, then the resultant displacement of the medium particle, then the resultant displacement, resultant हो गया दोनों के कारण, is given by the phasor sum. वो फेजर सम क्यों बोला है वही मैं आप इसको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ अभी आपको। Is the, is given by the phasor sum, आप बोलो सम, अभी सम ही समझो, फिर मैं आपको समझाऊँगा कि फेजर सम क्यों लिखा है। Of individual displacements produced by the individual displacement produced by the component waves, component wave मतलब इन दोनों के कारण, दोनों वेव्स को component wave at that medium particle, उस मीडियम पार्टिकल पे इंडिपेंडेंटली, मतलब उनका फेजर सम लो, इसके कारण जो है वो अलग से लो, इसके कारण जो है वो अलग से लो, और फिर उनको क्या कर दो, ऐड कर दो। अब मैं डिस्प्लेसमेंट्स को ऐड करना आपको सिखाऊँगा, जिसको हम पढ़ेंगे सुपरपोजिशन ऑफ एसएचएम के नाम से।
अभी मैंने SUPERPOSITION OF SHM बोला और आपको बता रहा हूँ कि हमने ऐसा क्यों बोला, ये भी समझें। दो सोर्सेज हैं जो दो वेव्स प्रोड्यूस कर रही हैं, एक S1 और S2 हैं। ये दोनों सोर्सेज कोहेरेंट सोर्सेज हैं और कोहेरेंट सोर्सेज का मतलब होता है जो ऐसी वेव्स को प्रोड्यूस कर पाएँ। ये दोनों सोर्सेज आपके, अ, साउंड वेव्स भी प्रोड्यूस कर सकते हैं, हो सकते हैं, ये लाइट वे-, लाइट वेव्स भी प्रोड्यूस कर सकते हैं। जब लाइट वेव्स की बात आएगी तो हम सेम टॉपिक हम, हम लोग वेव ऑप्टिक्स में पढ़ते हैं जब हम क्लास ट्वेल्थ में पढ़ेंगे, सेम, बिल्कुल सेम। तो इसलिए ओवरऑल ये टॉपिक आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, यही मैं आपको बार-बार बता रहा हूँ। S1 और S2 आपके कोहेरेंट सोर्सेज हैं जिनकी जो वेव्स वो प्रोड्यूस करते हैं are of same frequency, are of same frequency. Are of same frequency का मतलब ये होता है कि उनके बीच में कभी भी फेज डिफरेंस चेंज नहीं होगा। अब आप समझना इस फेज डिफरेंस को क्या, कि फेज डिफरेंस चेंज नहीं होगा, इसका क्या मतलब हुआ। इनके बीच में फेज डिफरेंस चेंज नहीं होगा, इसका मतलब ये हुआ, देखो अगर फ्रीक्वेंसी सेम रहे ना, समझना, दो वेव्स की फ्रीक्वेंसी सेम है तो उनके बीच में फेज डिफरेंस चेंज होगा ही कैसे। ये एक वेव है और मान लो ये दूसरी वेव है, ये दूसरी, ये दूसरी वेव है, ठीक है। इन दोनों के बीच में फेज डिफरेंस है क्योंकि ये यहाँ से शुरू हुआ, ये यहाँ से शुरू हुआ, ये यहाँ से शुरू हुआ, इसलिए इन दोनों के बीच का एक फेज डिफरेंस है। आपको मैं ये बता दूँ कि अगर मैं यहाँ पे इस पॉइंट पे ये फेज डिफरेंस देखूँ इधर, जैसे मैंने यहाँ देखा इन दोनों के बीच का गैप, ठीक है, अब मैं तीन वेव्स के बाद देख रहा हूँ, एक दो तीन, एक दो तीन, तो ये वाला फेज डिफरेंस जो इन दोनों के बीच का गैप, ये और इन दोनों के बीच का गैप हमेशा सेम रहेगा अगर दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम हुई तो। अगर फ्रीक्वेंसी सेम ना हो तो मतलब वो कैसी वेव हुई, वो अगर ऐसी वेव होती, ये कोहेरेंट सोर्स की वेव नहीं है, ये S1 S2 की वेव है, ये मान लो S3 wave है, ये S3 की कोई वेव है जो को, जो जिसकी फ्रीक्वेंसी डिफरेंट है। अब, अब फेज डिफरेंस सेम नहीं रहेगा, हर जगह फेज डिफरेंट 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 आएगा। स्टार्टिंग में जो फेज डिफरेंस था वो एंड में फेज डि-, अब जैसे यहाँ पे इसका फेज डिफरेंस S3 और S1 के बीच का फेज डिफरेंस क्या है, जीरो, जीरो, लेकिन एक वेव खत्म होने के बाद जीरो रहा नहीं रहा। क्यों नहीं रहा? क्योंकि फ्रीक्वेंसी सेम नहीं है। ये समझ नहीं मैंने ये बात आपको बतानी है। इसलिए क्या लिखते हैं बुक्स डेफिनेशन को कोहेरेंट सोर्स की, कि उनकी फ्रीक्वेंसी सेम होनी चाहिए और उनका फेज डिफरेंस हमेशा कांस्टेंट रहना चाहिए। तो मेरे अकॉर्डिंग वो कांस्टेंट फेज डिफरेंस बोलने की जरूरत नहीं है, कांस्टेंट फेज डिफरेंस तो अपने आप हो जाएगा अगर उनकी फ्रीक्वेंसी सेम होगी तो।
वापिस हम इधर आते हैं। S1 और S2 आपके दो दो कोहेरेंट सोर्सेस, इन दोनों दोनों ने वेव्स प्रोड्यूस की, एनर्जी प्रोड्यूस की, और हम स्टडी कर रहे हैं मीडियम पार्टिकल पी के बारे में। तो मीडियम पार्टिकल पी जो है वो ऑसिलेट करेगा S1 wave के कारण भी और S2 wave के कारण भी। तो S1 wave के कारण जो वो ऑसिलेट करेगा उसकी जो उसकी जो इक्वेशन होगी वो क्या होगी वो देखते हैं। उसकी जो इक्वेशन होगी that will be y x one t, क्योंकि वो एक्स वन डिस्टेंस पे है, will be equal to A sine omega t minus k x one. मैंने इनिशियल फ़ेज़ ज़ीरो लिया हुआ है। और वाई एक्स टू टी, ये डिस्प्लेसमेंट ड्यू टू क्या है? ये this is displacement of particle y one, इसको वाई वन लिख दो, इसको वाई टू लिख दो। वाई वन क्या है? डिस्प्लेसमेंट ऑफ़ पार्टिकल पी, आप लिख सकते हो अपनी कॉपीज पे। Y one is displacement of, मैं लिख देता हूँ, displacement of particle P, particle P due to S1, और Y2 ऐसे ही लिख सकते हो क्या, displacement of particle P due to S2। तो कितनी डिस्प्लेसमेंट, वो डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन हमें मिल गई, A sine omega t minus k x two. ये दो इक्वेशन हमें मिल गई। अब जब मुझे नेट डिस्प्लेसमेंट कैलकुलेट करनी है कि नेट डिस्प्लेसमेंट कितनी है, net displacement y net of particle P, net displacement of particle P due to due to both due to both S1 and S2, क्या होगा? Due to both S1 S2, y net will be equal to y1 plus y2। इसको अब अब ये क्या है, y1 क्या है? डिस्प्लेसमेंट SHM है, इक्वेशन इक्वेशन ऑफ़ SHM है, ये इक्वेशन ऑफ़ SHM है। किस पार्टिकल की? P particle की, ड्यू टू S1। अब ये क्या थी? ये इक्वेशन ऑफ़ वेव है, ये एनी पार्टिकल के लिए, हर पार्टिकल SHM कर रहा है एट एनी डिस्टेंस एक्स, उसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन जब हमने पार्टिकल फिक्स कर दिया x1, तो अब ये इक्वेशन ऑफ़ SHM है। जब पार्टिकल फिक्स नहीं है तो this is equation of wave है। ये बातें इसमें अंडरस्टैंड करने वाली हैं, जो इंपॉर्टेंट बातें होती हैं वेव्स को लेके। अब देखना जरा ध्यान से मैं क्या बोलूँगा। इन दोनों को ऐड करना है तो कैसे ऐड करना है ये अब हमने सीखना है। मैं वापस इस पे आऊँगा, लेकिन उससे पहले हम टॉपिक शुरू करने लगे हैं कि हम अभी सीखने क्या लगे हैं कि दो एसएचएम को ऐड कैसे करते हैं, ये इन दो वेव फॉर्म्स, ये दो इक्वेशंस कैसे ऐड की जाएँगी। मुझे इक्वेशन कौन सी ऐड करनी है, आप सोचो क्या है। ए साइन ओमेगा सेम है दोनों का, फ्रीक्वेंसी सेम है, omega t minus k x one plus A sine omega t minus k x two. ये इस तरह की जो इक्वेशंस होंगी, इनको हम किस तरह से हम इनको ऐड करेंगे, ये अब मैंने अगले टॉपिक में सीखना है और उसको अच्छे से हम समझेंगे। उसका नाम है SUPERPOSITION OF SHM। अब SUPERPOSITION OF SHM करने से पहले मैं हम थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग करते हैं कि हम साइन वेव्स किस तरह से लिखते हैं, साइन, साइन फंक्शन को कैसे लिखा जाता है वो बात कर रहा हूं। जैसे, जैसे आपका एक इक्वेशन है y equal to, y equal to A sine omega t minus, minus thirty degree, ऐसे लिख दिया मैंने, माइनस थर्टी डिग्री, ठीक है। अब इस इक्वेशन को कैसे लिखा, इसको, इसकी वेव फॉर्म को समझेंगे। इसकी वेव फॉर्म कैसी होगी, देखो इसकी वेव फॉर्म होगी माइनस थर्टी डिग्री लिखा ना, माइनस थर्टी डिग्री मैं बनाता हूँ, माइनस थर्टी, फिर आपको समझाता हूँ माइनस थर्टी डिग्री कैसे आएगा। मैंने पहले भी आपको एसएचएम के दौरान समझाई है ये बातें, लेकिन अभी मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, आप ध्यान से एक एक बात को समझेंगे। देखो ऐसे याद रखना चाहिए, ये आगे चल रहा है, फंक्शन चलता जाएगा ऐसे। ये, ये वेव फॉर्म, ये किसकी, ये किसका फंक्शन, ये साइन फंक्शन ड्रॉ कर रहा हूं, y with respect to t, with respect to t, पहले भी आपको बताया था विद रिस्पेक्ट टू टी, लेकिन अगर इसको ओमेगा से मल्टीप्लाई कर दो, अगर इसको ओमेगा से मल्टीप्लाई कर दो तो ये क्या बन जाता है, एंगल, ठीक है, और हम प्रेफर करते हैं। और ये थर्टी डिग्री आपका ये इस तरह से है, और ये आगे से क्यों शुरू किया, क्योंकि माइनस थर्टी डिग्री है, माइनस थर्टी डिग्री हो तो आगे से शुरू कर। अब माइनस थर्टी डिग्री पे ये आगे से शुरू हुआ, ये क्यों हुआ, ठीक है, आगे क्यों है, हमें तो लग रहा है कि यार ये तो प्लस होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं देखते, इसको देखा जाता है कि टी इक्वल टू जीरो पे इसकी क्या वैल्यू I. T equal to zero पे इसकी वैल्यू है A sine minus thirty, A sine minus thirty हो गया माइनस ए बाई टू, ठीक है, तो यानी कि नेगेटिव, ये ए है, ए इज द एम्पलीट्यूड, ठीक है, तो ये कहीं आधे ए पे इसका ऐसा है, ऐसे रिप्रेजेंट करना है आपने इसको। और ये आपका पाई बाई सिक्स है, पाई बाई सिक्स यानी थर्टी डिग्री है, एक ही बात है, पाई बाई सिक्स लिखो या थर्टी डिग्री लिखो, ठीक है, जनरली हम रेडियंस में ही लिखते हैं, ठीक है। तो ये आ गया आपका y equal to A sine omega t minus thirty degree अगर हो तो ऐसा होता है। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे की क्या इक्वेशन लिखूंगा, एक और नई इक्वेशन लिखता हूं। अब अगर प्लस थर्टी डिग्री हो तो, तो प्लस थर्टी डिग्री हो तो कैसे बनेगा, देखो बनाओ, प्लस थर्टी डिग्री हो तो देखो कैसे बन जाएगा, ठीक है। इसका मतलब ये पहले से शुरू होगा, ऐसे बोलना है इसको, प्लस थर्टी डिग्री तो पहले से, ठीक है, यहां से ऐसे, ठीक है। क्या ये ए है, ये ए है, एम्पलीट्यूड जो है उसको किससे रिप्रेजेंट किया है, ए से, तभी वहाँ ए लिखा है, ए एम्पलीट्यूड होता है हमेशा, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद आप बोलोगे प्लस पे क्यों पीछे से शुरू किया, पीछे से क्यों शुरू किया, इसलिए, इसलिए ध्यान दो, इसलिए कि जब आप टी इक्वल टू जीरो डालोगे तो देखो क्या वैल्यू आई, ए साइन थर्टी यानी ए बाई टू, यानी ये ए बाई टू होगा, जीरो पे इसकी वैल्यू ए बाई टू, इसलिए ये पीछे से शुरू करना पड़ता है। तो मैंने याद रखा हुआ है कि पीछे से शुरू करते हैं, जब प्लस हो और माइनस हो तो आगे से शुरू करते हैं। तो this is pi by six, this is pi by six. ये आपने बात समझनी है जो मैंने आपको बताई। और इन वेव फॉर्म्स को मैं शिफ्टेड वेव फॉर्म्स बोलूँगा जिनमें ये, ये माइनस या प्लस हो तो, ठीक है, नहीं बोलो या नहीं बोलो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको ड्रॉ करना आना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट आ गई आती है बात क्या कि अगर, अगर ऐसा होता, अगर ऐसा होता, देखो ये तो आपको पता चल ही गया अब, y equal to A sine, A sine omega T होता सिर्फ, ठीक है। तो फिर कैसी वेव बनती, ये तो सबसे पहली है बेसिकली, ठीक है, ये तो सबसे बेसिक हो गया कि कुछ भी शिफ्टेड नहीं, जीरो जीरो से स्टार्ट होगा, ठीक है। तो इसमें बनाने में आपको कोई प्रॉब्लम आनी नहीं चाहिए, ये तो आएगी ऐसी, ये तो बिल्कुल सेम वैसी ही आएगी, ये लो, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। अब एक और बात, इन्हीं साइन वेव्स को अपनी सिंप्लिसिटी के लिए ध्यान देना, हम एक वेक्टर से रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन ये वेक्टर है नहीं, प्लीज कंफ्यूज नहीं करना, this is not a vector quantity, तो वेक्टर नहीं है। लेकिन अब आपने समझना है इस बात को जरा कि हम इसको किस तरह से, हम इसको एक फेजर से रिप्रेजेंट करते हैं, we call it phasor, इसलिए करेक्ट वर्ड इसका है कि हम इसको फेजर से रिप्रेजेंट करते हैं, which has the properties of vector, which has the properties of vector but it is not a vector. आप बोलोगे क्या बोल रहे हो, मैं अभी बताता हूं आपको क्या मतलब है इसका। ये देखो, इसी वेव फॉर्म को हम लोग जब रिप्रेजेंट करेंगे ना, तो हम इसको इधर से रिप्रेजेंट करेंगे। देखना, ये वाली फर्स्ट वेव फॉर्म को फेजर में जब रिप्रेजेंट करना होगा, सिंपल है वो बहुत, देखो इसको माइनस थर्टी है ना, तो माइनस थर्टी ये आपकी रेफरेंस हो गया, जीरो डिग्री ये आपकी रेफरेंस लाइन है, ठीक है। यहां से कितना एंगल, माइनस थर्टी, तो नीचे बना देना है माइनस थर्टी, नीचे बना देना है माइनस थर्टी, ये, ये आपका वाई हो गया, कितना एंगल, थर्टी डिग्री। जब तुमने नीचे बनाया तो मतलब ही हो गया कितना, थर्टी माइनस थर्टी, ठीक है। क्लॉकवाइज बनाया, क्लॉकवाइज बनाया, ये जीरो डिग्री वाली लाइन है आपकी, ठीक है। आप देखो सेकंड वाला बनाओ, इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, प्लस वाले को, प्लस वाले को जब आपने रिप्रेजेंट करना है तो आपने ऐसे रिप्रेजेंट करना है ऊपर, ठीक है। एंगल हमेशा कहाँ से मेजर करना है, जीरो डिग्री से, ऊपर नीचे नहीं बोलना चाहिए आपने। एंटी क्लॉकवाइज बनाया हमने, this is anti clockwise, देखो ये ऐसे एंटी क्लॉकवाइज कितना, थर्टी डिग्री, प्लस हो तो ऐसे, तो ये आपकी वाई आ गया। वाई एक साइन वेव है एक्चुअली, लेकिन हम उसको अपनी कैलकुलेशन की सिंप्लिसिटी के लिए हम ऐसा बनाते हैं, ठीक है, कैलकुलेशन की सिंप्लिसिटी के लिए। और ये तो बिल्कुल सिंपल है, इसमें कुछ नहीं, ये कहीं आएगा, ये तो बिल्कुल रेफरेंस पे आएगा, ये तो आपको पता ही है, ये तो बिल्कुल ऊपर ही आएगा इसके, ये बिल्कुल इसके ऊपर आएगा, ये इधर आएगा। देखो ये चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये मैं आपको बता दूं, ये जो मैंने आपको अभी बताया। अब इस इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि हर चैप्टर के अंदर है ये सब, ठीक है, बार बार बोल रहा हूं ये बातें। अब मैं इनको ऐड और सब्ट्रैक्ट करने के बारे में बात करेंगे। अब क्या होती प्रॉब्लम कहाँ आती है हमें, मैं ये बता रहा हूं आपको। जैसे मुझे बोल दिया गया कि आपको ना ऐड करना है दो वेव फॉर्म्स को, दो डिस्प्लेसमेंट्स को, इसी तरह से जो साइन फंक्शंस हैं, y equal to A one sine omega t minus thirty degree, वही ले लेते हैं चलो, ठीक है, this is Y one, और y two equal to A two sine omega t plus thirty degree, वही जो दो ऊपर हमने ली थी। अब इन दोनों को ऐड करने के लिए मुझे बोला गया कि इनको ऐड करो। अब ऐड करो तो जरा सोचो जरा आप कि इनको ऐड करना कोई आसान काम नहीं होता। अगर हम इनको साइन फंक्शन जो हमने देखा ऊपर वैसे ही अगर हम इसको देखते, देखो जरा दोबारा बना रहा हूं मैं आपके लिए, दोबारा बना रहा हूं, ये देखो, ये पहला माइनस थर्टी, माइनस थर्टी वाला इधर, ठीक है, ये इधर पता है आपको। फिर दूसरा ये आपकी आ गई वाई वन, ठीक है, वाई वन, और ये आ गया आपका वाई टू। वाई टू देखो कैसा, वाई टू प्लस है ना, हाँ, तो यहां से आएगा ऐसा है। अब इनको ऐड करना, एक्चुअली ऐड कैसे होगा, t equal to zero पे इसकी वैल्यू है a by two, t equal to zero पे इसकी वैल्यू है प्लस ए बाई टू, इसी तरह से टी कुछ वैल्यू पे यहाँ पे इसकी कुछ वैल्यू है, यहाँ पे कुछ वैल्यू है, तो ऐसे इनको ऐड करना इंस्टेंटेनियसली, एक एक इंस्टेंट को कंसिडर करके, is not easy, is not easy, ठीक है। वो फॉर्मूला लगा के भी डिफिकल्ट पड़ जाता है, हर जगह डिफरेंट डिफरेंट केसेस आ जाते हैं। इसलिए आपने क्या करना है, हम इसमें फेजर की हेल्प लेंगे जो मैंने आपको अभी ऊपर सिखाया, उसकी हेल्प लेंगे, वेक्टर्स लॉज लगाएंगे और उसकी हेल्प करेंगे और वेक्टर सम की तरह इसको सॉल्व करेंगे। This is not a vector but vector sum की तरह इसको ऐड करेंगे। आप देखना क्या मैं बात कर रहा हूं, आप जरा ध्यान देना।
देखना। अब मैं इन्हीं दोनों को कैसे ऐड करूँगा देखना, इन दोनों को मैं एक साथ बनाऊँगा। अभी मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात और बताऊँगा इसमें। इन दोनों को ऐड करूँगा किस तरह से, एक वेव मैंने एक, एक फेजर मेरा प्लस थर्टी पे है, बिल्कुल जी, एक मेरा माइनस थर्टी पे है, दोनों की वैल्यू जरूरी नहीं है बराबर होना, ठीक है। अब जो फेजर, एक और बात मैंने बताई नहीं यहाँ, दोबारा मैं बता देता हूँ कि ये यहाँ, ये जो इसका मैग्नीट्यूड है ना, ये मैग्नीट्यूड ए के बराबर लेना है आपने, ये मैग्नीट्यूड ए के बराबर है, ठीक है, ए के, मैं यहाँ बना देता हूँ, छोड़ो उसको, यहाँ ये किसके बराबर, ये ए टू है ना, ए टू है नीचे वाला, ए टू है ना नीचे वाला, ये प्लस थर्टी वाला ए टू, और ये आ गया आपका ए वन, ये आ गया आपका थर्टी डिग्री नीचे की तरफ क्लॉकवाइज की तरफ, और ये आ गया आपका plus thirty degree anti clockwise, ठीक है, ये आ गया। अब मुझे इन दोनों को ऐड करना है। इनको ऐड करने के लिए सिंपली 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 आप लोगों ने क्या लगा देना है, पैरेललोग्राम लॉ, जो आपने वेक्टर लॉ में ऑफ एडिशन में सीखा था, बिल्कुल डिट्टो वैसे लगाओ, एक एक चीज वैसी है। यही हमने यहां सीखना है, जो इसमें इंपॉर्टेंट बात थी, जो मेरे को आपको बतानी थी, जिसके लिए मैंने इतना लंबा आपको सब पीछे वाली सारी चीजें बताई। क्या कि इनका सम जब आपने लेना है तो just draw, make its parallelogram, वही पैरेललोग्राम लॉ की तरह जैसे हम बनाते हैं हमेशा, ठीक है, पैरेललोग्राम लॉ की तरह ही बना रहा हूँ, कुछ नया नहीं बना रहा हूँ। और ये इसका रिजल्टेंट, ये इसका रिजल्टेंट, ठीक है। और ये एंगल आपको याद होगा, हम किसी भी एंगल को जब मेजर करते थे, मैं आपको एक चीज़ इसमें इंटरेस्टिंग बताता हूँ, इसमें आप इसको, और हम ये वाला एंगल भी फाइंड करने में इंटरेस्टेड हैं, ठीक है, ये वाला, और ये जो एंगल है वो हम लेकिन जब इसमें लगाते थे पैरेललोग्राम लॉ लगाते हैं तो हम ये वाला एंगल एक्चुअली कैलकुलेट करते हैं किसी पर्टिकुलर एक वेक्टर के साथ जिसको हम बीटा बोलते थे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम वही लगाएँगे। पहले तो हम मैग्नीट्यूड को लेके ही बात कर रहे हैं, बीटा को लेके ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अभी मैं लिख रहा हूँ ए नेट, इसका मतलब ए नेट किसके बराबर आएगा उसको मैं यहां लिख रहा हूं। ए नेट आपको मालूम है बड़े अच्छे से किसके बराबर होता है। ए नेट मतलब आपका रिजल्टेंट किसके बराबर आएगा, that will be equal to under root A one square plus A two square plus two A one A two cos phi. This is very interesting कि यहां जो कॉस फाई है, what is phi here, इन दोनों के बीच का angle, this is the most interesting part. और उसको हम पता क्या बोलते हैं, आप इसको ध्यान देना यहां पे, वेव फॉर्म की लैंग्वेज में उसको क्या बोलेंगे, इन दोनों के बीच का एंगल तुम्हें क्लियर कट नजर आ रहा है 60 डिग्री है, लेकिन अगर हम वेव फॉर्म्स को देखें तो जरा देखना जरा क्या है, वेव फॉर्म्स को अगर अच्छे से अंडरस्टैंड करें आप, देखें देखें एक मिनट, जो एंगल फाई है ना एक्चुअली इसको हम क्या बोलते थे वहाँ पे, angle between the two vectors. लेकिन यहाँ क्या बोलेंगे, ध्यान देना, यहाँ क्या बन जाएगा, that is phase difference. Call it phase difference. यहाँ फेज डिफरेंस कैसे, आप देखो मैं बताता हूँ। फेज डिफरेंस वेव फॉर्म को लेके ये वर्ड है फेज डिफरेंस, उसको हमने समझना है। फेज डिफरेंस हम किस तरह से निकाल दिखाते हैं, देखो इसका जो इनिशियल पॉइंट है और उसके इनिशियल पॉइंट में दोनों में गैप कितना है। इसका इनिशियल पॉइंट ये है इधर और इसका इधर, ये कितना डिस्टेंस है इन दोनों के बीच का गैप, एंगल में बात करेंगे। जब एंगल में हम बात करें तो उसको हम बोलते हैं phase difference. This is the phase difference between the two wave forms. इन दो वेव फॉर्म्स के बीच का जो फेज डिफरेंस है that is this. And अगर आप ध्यान से देखो तो क्या ये 60 डिग्री है? बिल्कुल है। इसको बोलते हैं हम फेज डिफरेंस। ये वेव फॉर्म, तभी मैं इसको पीछे से शुरू किया था, इसको आगे से शुरू किया, मतलब जहाँ से ही शुरू हुई ऊपर, मतलब फर्स्ट पॉजिटिव साइकिल कहाँ से शुरू हुआ वो देखना होता है अपने पॉइंट, ये वाला पॉइंट कहाँ से ये मतलब, मतलब वेव फॉर्म जो शुरू हुई ये, मतलब पॉजिटिव साइकिल तुमने कहाँ से शुरू किया, ये मतलब है। तो पॉजिटिव साइकिल कहाँ से शुरू किया इसका, यहाँ से, इसका पॉजिटिव साइकिल शुरू कहाँ से किया, यहाँ से। तो इन दोनों के बीच का गैप, और ये गैप हर जगह सेम है, ऐसा नहीं कि यहाँ ये गैप है, यहाँ पे जब अगर आप यहाँ से गैप निकालोगे ये वाला यहाँ से, ये भी सेम आएगा, ये देखो एक वेव फॉर्म के बाद का, ठीक है, ये, ये भी सेम आएगा, ये भी 60 डिग्री। अब वो वेव फॉर्म यहाँ बनाई है, ये छोटी बड़ी बन जाती है, बट अदरवाइज ये चेंज नहीं होगा, क्योंकि कोहेरेंट सोर्सेज की यही प्रॉपर्टी है कि फ्रीक्वेंसी सेम और उनका जो फेज डिफरेंस है वो कांस्टेंट रहेगा। अगर आप इसको बिल्कुल विड्थ को प्रॉपर बनाओ तो आपका बिल्कुल कांस्टेंट आएगा, यहाँ दिखाई नहीं दे रहा कांस्टेंट इसलिए क्योंकि ये छोटी बनी है थोड़ी और ये बड़ी बनी है, ठीक है, तो इसलिए कांस्टेंट दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि ये कांस्टेंट है, ठीक है। तो ये 60 डिग्री, लेकिन हम यहाँ से अब यही चीज आपने ये समझनी है कि जो फेज डिफरेंस यहाँ 60 डिग्री आया, जो फेज डिफरेंस यहाँ 60 डिग्री आया, वही यहाँ पे 60 डिग्री आया है। ये angle between the two vectors जिसको हम वहाँ बोलते थे, लेकिन यहाँ हम क्या बोलेंगे, फेज डिफरेंस। तो phi is the phase difference here, phi is the phase difference, phase difference, phi is the phase difference, बस इतना इनफ है। Phi is the phase difference. तो ये हमारा आ गया, ये इसकी सारी की सारी कहानी है जो हमने इसमें अंडरस्टैंड करनी थी। This is very important part. इसी के आगे हमारा नेक्स्ट पोर्शन भी चलेगा जो अब हम इसके बाद सीखेंगे, इंटरफेरेंस ऑफ वेव, सब, सब चीज़ें इसके साथ चलेंगी, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, सब ये सब इंपॉर्टेंट था। इसके आगे ये जस्ट बेसिक था, ठीक है। इसकी बात को अंडरस्टैंड, ये जो मैंने आपको यहाँ सिखाया ना, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको बताया कि अल्टीमेटली एक पार्टिकल को हम डिस्कस कर रहे हैं। जब एक पार्टिकल को डिस्कस करेंगे तो उसको वेव नहीं कहेंगे, फिर वो एक क्या बन गया, S H M function, displacement function बन गया कि पी को डिस्प्लेसमेंट एस वन के कारण भी है, पी को डिस्प्लेसमेंट एस टू के कारण भी है, नेट डिस्प्लेसमेंट पी को कितनी मिलेगी वो अगर हम कैलकुलेट करना चाहते हैं तो यहाँ से वो सारी स्टोरी बनेगी।
अब इन दो, अब देखो इन दोनों के बीच में एक्चुअली फेज डिफरेंस कितना है, हमेशा अभी मैंने जो ये वेव फॉर्म बनाई है, ठीक है, इन दोनों के बीच का जो फेज डिफरेंस है वो अल्टीमेटली क्या, अगर इन वो किसकी वजह से क्रिएट हुआ, क्योंकि इसने डिस्टेंस कितना ट्रेवल किया एक्स वन, इसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया एक्स टू, ठीक है, तो इसलिए दोनों की इक्वेशन आपको डिफरेंट, अगर दोनों एक्स वन ट्रेवल करते तो दोनों का क्या आना था एक्स वन एक्स वन, तो दोनों का फेज डिफरेंस कितना आना था जीरो। अगर मैं यहाँ पे इसके फेज डिफरेंस को अगर कंपेयर करो आप इसके साथ, तो आप इसका फेज डिफरेंस किसके बराबर आया, ये जो मैंने ऊपर लिखा है इसमें फेज डिफरेंस किसके बराबर आया, यहां लिखता हूं, ये दो वेव फॉर्म्स आपको दिखाई दे रही हैं, तो यहां पे आपका फेज डिफरेंस किसके बराबर आएगा, फाई फेज डिफरेंस किसके बराबर आएगा, ध्यान देना जरा प्लीज, आप किस तरह से फेज डिफरेंस निकाल रहे थे, अगर आपको ध्यान दो तो आप इसको मैं इस तरह से लिख देता हूं, और आप ऐसा मान लो कि एक्स वन जो है वो छोटा है किससे, एक्स वन से, एक्स टू से, तो इसलिए आपका जो यहाँ पे माइनस के एक्स वन है इसलिए नीचे बनेगा, यही है ना आपका, जैसे हमने प्लस थर्टी माइनस थर्टी लिखा था, यहाँ पे माइनस के एक्स टू है, ठीक है। तो अल्टीमेटली आपको क्या चाहिए होता है, इन दोनों के बीच का एंगल, इन दोनों के बीच का एंगल आपको निकालने के लिए क्या देखना है, ये आपका आ गया माइनस के एक्स वन, ठीक है, एक आ गया आपका माइनस के एक्स टू, ये आ गई आपकी दो वेव फॉर्म्स, एक वाई वन की और एक वाई टू की, ठीक है, दो फेजर्स, एक वाई वन का और एक वाई टू का, इसको वन और टू लिखो, ठीक है, ये आपका ए वन और ये आपका ए टू, और इन दोनों के बीच का एंगल ये आ गया, ठीक है। और इसमें समझने वाली बात ये है, इसमें एक और क्या देखो, ये एंगल कितना है, ये एंगल है के एक्स वन, ठीक है, वही है ना थर्टी डिग्री वाला, और ये एंगल कितना है, ये, ये एंगल कितना है के एक्स टू, कितना है के एक्स टू। तो अल्टीमेटली फाई क्या है, दोनों के बीच का एंगल, ये कितना होगा K X two, K X two minus K X one, K X two minus K X one, ultimately क्या बन गया K X two minus X one. और ध्यान देना please, X two minus X one क्या है, ध्यान देना प्लीज, इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, X two minus X one क्या है, X two minus X one है कि इन दोनों का पाथ का difference. X two minus X one में हम इसको लिखेंगे K delta X, where, where delta X is called path difference, path difference, path difference मतलब डिस्टेंस ट्रेवल दोनों ने डिफरेंट डिफरेंट किया, दोनों वेव फॉर्म्स को डिफरेंट डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ा, दोनों डिफरेंट डिस्टेंस ट्रेवल करने के कारण उन दोनों के बीच में फेज डिफरेंस क्रिएट हुआ। अगर ये दोनों डिस्टेंस ट्रेवल सेम नहीं करती, ठीक है, अगर ये दोनों सेम डिस्टेंस ट्रेवल कर रही होती तो फेज डिफरेंस आता नहीं आता, लेकिन यहां पे जो फेज डिफरेंस आ रहा है that is because of path difference. यहां से बिल्कुल क्लियर हो गया। अगर वो पार्टिकल पी, ध्यान दो, अगर वो पार्टिकल पी इक्वल डिस्टेंस पे होता कहां से, एक्स वन, एस वन और एस टू से, तो that means कि पाथ, पाथ डिफरेंस कितना होता जीरो, यानी कि फेज डिफरेंस कितना होता जीरो। ये बातें मैंने आपको यहां बताई, ये बहुत क्रूशियल और बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से सीख के रखना है, एक एक बात को नोट करके रखना है अपने दिमाग में भी और कॉपी पे भी। Thank you very much.